नमस्ते बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों की पढ़ाई अच्छी तरह से चल रही है। आज हम चाँद से थोड़ी सी गप्पे पोयम के भाषा की बात पढ़ने वाले हैं। अच्छा, ये बताओ, आप लोगों ने चाँद से थोड़ी सी गप्पे कविता अच्छी तरह से पढ़ा और समझा? पढ़ा होगा, है ना? आज हम भाषा की बात यानी कि ग्रामर देखेंगे। इसमें चार प्रश्न हैं। पहला प्रश्न विशेषण से जुड़ा है। चाँद संज्ञा है। चांदनी रात में चांदनी विशेषण है। चांदनी रात, इसमें चांदनी विशेषण है। नीचे दिए गए विशेषणों को ध्यान से देखो और बताओ कि कौन सा प्रत्यय जुड़ने पर विशेषण बन रहे हैं। इन विशेषणों के लिए एक एक उपयुक्त संज्ञा भी लिखो। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उसमें विशेषण कैसे बनी गई है, कैसे ऊपर चाँद के साथ नी प्रत्यय जुड़ने से चांदनी बनी है, वैसे यहाँ गुलाबी पगड़ी, मखमली घास, कीमती गहने, ठंडी रात, जंगली फूल, कश्मीरी भाषा। इसमें गुलाबी शब्द कौन सी प्रत्यय जोड़कर बनाया गया है? मखमली शब्द विशेषण शब्द कौन सी प्रत्यय जुड़ने से बना है? वैसे ही कीमती, ठंडी, जंगली, कश्मीरी आदि शब्द कौन सी प्रत्यय जुड़ने से बना है? मूल शब्द कौन सी है और उसमें कौन सी प्रत्यय जुड़ा गया है वो लिखना है। और आपको लिखना है इन विशेषणों को प्रयोग करके एक और संज्ञा लिखना है। कैसे यहाँ गुलाबी पगड़ी दिया गया है, उसके पगड़ी के अलावा आपको कोई और संज्ञा इस्तेमाल करना है। मखमली घास दिया गया है, घास के अलावा किसी और संज्ञा, वैसे ये भी आपको करना है। अब अगला प्रश्न है, गोल मटोल गोरा चिट्टा। कविता में आए शब्दों के इन जोड़ों में अंतर ये है कि चिट्टा का अर्थ सफ़ेद है और गोरा से मिलता जुलता है। गोरा इज़ फेयर बट सफ़ेद is white, but it is मिलता जुलता है, है ना? जबकि मटोल अपने आप में कोई शब्द नहीं है। मटोल अपने आप में कोई शब्द नहीं है, ये मोटा शब्द से बनाया गया है। ऐसे चार चार शब्द युग्म सोचकर लिखो और उनका वाक्यों में प्रयोग करो।
तो आपको भी ऐसे ही कुछ शब्द, तुक वाले शब्द कहते हैं इसे, मतलब राइमिंग वर्ड्स। आपको भी कुछ चार चार ऐसे राइमिंग वर्ड्स सोचना है और उसको वाक्यों में प्रयोग करना है, ठीक है। तीसरा प्रश्न है, बिल्कुल गोल। कविता में इसके दो अर्थ हैं, गोल आकार का गायब होना। बिल्कुल गोल मतलब यहाँ कविता में इसका दो अर्थ दिए गए हैं, वो बिल्कुल गोल हो जाना और बिल्कुल हो गोल हो जाना में गायब हो जाना का भी एक अर्थ है। ये गोल शब्द दो दो अर्थ देता है। ऐसे तीन शब्द सोचकर उनसे ऐसे वाक्य बनाओ कि शब्दों के दो दो अर्थ निकलते। तो आपको भी ऐसे ही गोल जैसे और तीन शब्द सोचना है और उसमें उसमें से आपको दो दो वाक्य बनाना है, मतलब उस दो अर्थों को उन वाक्य में लाना है, ठीक है। चौथा का प्रश्न है, ताकि, जबकि, चूंकि, हालांकि। कविता की जिन पंक्तियों में ये शब्द आए हैं उन्हें ध्यान से पढ़ो। ये शब्द दो वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं। इन शब्दों का प्रयोग करते हुए दो दो वाक्य बनाओ।
ताकि, जबकि, चूंकि, हालांकि, ये सब कुछ तो सुनने में आपको एक ही अर्थ वाले लगते हैं ना, पर है नहीं। ताकि का मतलब है सो that, जबकि, वाइल, चूंकि, सिंस, हालांकि, हाउएवर। तो आपको इन शब्दों का प्रयोग करके दो दो वाक्य बनानी है। तो एक उदाहरण के लिए ताकि के प्रयोग करके एक वाक्य हम देखेंगे। मोहन मन से पढ़ रहा है ताकि परीक्षा में प्रथम आ सके। चूंकि के लिए, चूंकि उसे खाना बनाना था इसलिए वो जल्दी घर चली गई। चूंकि का मतलब है सिंस। ओके। हालांकि, हालांकि से एक वाक्य देखेंगे। हालांकि नेहा पढ़ने में कमज़ोर है पर वो बहुत मेहनती है। हाउएवर, ठीक है। तो आपको इन चारों शब्दों को प्रयोग करके दो दो वाक्य बनानी है, ठीक है। तो ये हुई आपके इस कविता की भाषा की बात। धन्यवाद बच्चों।